Hello dosto, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आप 24 घंटे ऑनलाइन रहिए, 24 घंटे ऑनलाइन रहकर किसी की भी साथ चैट कीजिए, लेकिन किसी को पता नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन है, क्योंकि आपका पुराना ही लास्ट सीन दिखाई देगा, आपका लास्ट सीन चेंज नहीं होगा। आप किसी को भी ऑनलाइन दिखाई नहीं देंगे और आप किसी की भी मैसेज पढ़ लेंगे, लेकिन उस मैसेज पर ब्लू टिक शो नहीं होगा, वहां पर ग्रीन टिक ही रहेगा। इस तरह से दोस्तों आप offline चैटिंग भी कर सकते हैं किसी के साथ, या फिर offline रहकर किसी के भी मैसेज पढ़ भी सकते हैं, लेकिन सामने वाले को पता नहीं चलेगा। अगर आप ये ट्रिक सीखना चाहते हैं तो video को एक प्यारा सा लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए, और बेल आइकॉन को ऑन जरूर करो ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद आपको एक कमेंट कर देना है, आपका नाम क्या है मुझे कमेंट करके जरूर बता देना। ठीक है दोस्तों, इतना काम जरूर कर लेना। तो चलिए हम व्हाट्सएप को ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक मैसेज, एक चैट ओपन की है व्हाट्सएप पे, और आप देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट सीन क्या दिखा रहा है, एक बजकर पांच मिनट और ए एम है, यानी कि रात के एक बजे का टाइमिंग है। और इस वक्त टाइमिंग जो हो रहा है वो तीन बजकर छत्तीस मिनट आप देख सकते हैं, और ये पी एम का टाइमिंग है। ठीक है, अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, इसी मोबाइल की ये व्हाट्सएप चैट है। एक मैसेज मैं यहाँ पर करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर मैसेज आ चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैसेज यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, अब मैं चाहता हूं इस बंदे से चैट भी करना और मेरा लास्ट सीन भी चेंज ना हो, तो आपको क्या करना है, तो मेरा ये वाला मोबाइल है और ये मेरे फ्रेंड का मोबाइल है। मिसाल के तौर पर ये मेरे फ्रेंड का मोबाइल है और इसको जो ये मेरा लास्ट सीन पुराना दिखा रहा है यह है मेरा मोबाइल, और मैं चाहता हूं कि मैं इसके सारे मैसेज पढ़ लूं लेकिन इसको पता ना चले, या फिर मैं इसके साथ चैटिंग करूं लेकिन जो दूसरे व्हाट्सएप फ्रेंड है उनको पता ना चले, तो कैसे करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों हम इस मोबाइल को रख देते हैं साइड में, ये वाला मोबाइल यहाँ पर रख देते हैं हम इस तरह से, और यहाँ पर ले लेते हैं इस मोबाइल को। ठीक है, तो इस मोबाइल में आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप का नाम है नोटिस सेव। इसका डाउनलोड लिंक मैं आपको video के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से आप इस ऐप को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पर अलाउ पर क्लिक करना है और आपको इस एप्लीकेशन को परमिशन दे देना है। परमिशन को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर एक और परमिशन इसको अलाउ कर देना है। इसके बाद ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर में आप देख सकते हैं एक सेटिंग जो है वो बंद है, इस सेटिंग को आपको ऑन करना है। इसके बाद दोबारा से इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। ठीक है, इसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आपको यहाँ पर व्हाट्सएप दिखाई देगा, आपको व्हाट्सएप के सामने वाली सेटिंग को ऑन कर लेना है। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप कोई एम आई का फोन यूज कर रहे हैं या फिर आपके मोबाइल में ऑटो स्टार्ट की सेटिंग है तो आपको इस ऐप को जो है ऑटो स्टार्ट की परमिशन दे देना है, आपको इस तरह से अलाउ कर देना है। ठीक है, इतना अलाउ करने के बाद आपको फिर से बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए ये जो एप्लीकेशन है नोटिस सेव, इसकी परमिशन हमने अलाउ कर दी है। अब यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देते हैं, नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम आ जाते हैं बैक, ठीक है। अब दोस्तों ये बंदा अगर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करेगा, मैं इसके मैसेज को पढ़ भी लूंगा, लेकिन जो मेरा यहाँ पर पुराना लास्ट सीन दिखाई दे रहा है वही दिखाई देगा और मैसेज पर दोस्तों ब्लू टिक नहीं आएगा, ग्रे टिक आएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैसेज मैंने किया, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मैसेज आ रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैसेज यहाँ पर सेंड हो चुके हैं, ठीक है। अब दोस्तों इस मैसेज को पढ़ने के लिए हमें व्हाट्सएप को ओपन नहीं करना है। अगर मैं व्हाट्सएप को ओपन करूंगा तो यहाँ पर जो मेरा लास्ट सीन है वो चेंज हो जाएगा और इस बंदे को पता भी चल जाएगा कि मैं ऑनलाइन आ चुका हूं और सभी व्हाट्सएप यूजर को पता चल जाएगा जो आपके कॉन्टेक्ट वाले हैं, ठीक है। तो आपको इसके मैसेज को पढ़ने के लिए क्या करना है, आपको नोटिस सेव ऐप को ओपन कर लेना है, ठीक है। ऐप को ओपन करने के बाद आपको ऊपर ही यहाँ पर उस बंदे के मैसेज दिखाई देंगे। जितने भी लोग आपको व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे सभी के मैसेज आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, आप देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर मैसेज के आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको मैसेज दिखाई देंगे। इस पर क्लिक करके आप चैट को ओपन कर सकते हैं और मैसेज को पढ़ सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर मैं मैसेज फिर से करता हूँ, आप देख सकते हैं मैसेज किया, मैसेज यहाँ पर आ गया है। और जो लास्ट सीन है दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा पुराना ही दिखाई दे रहा है, एक बजकर पांच मिनट ए एम, आप देख सकते हैं, जबकि मैं इसके सारे मैसेज पढ़ रहा हूं। अगर आपको इस बंदे के साथ चैट करना है तो आप आसानी से यहाँ से चैटिंग भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैसेज यहाँ पर आ रहे हैं, आप देख सकते हैं ये मैसेज यहाँ पर आ रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई इमोजी वगैरह शेयर करना है तो कीबोर्ड में यहाँ पर इमोजी का आइकॉन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको इमोजी भी देखने के लिए मिल जाएंगे और आप इमोजी भी आसानी से सेंड कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो आपके दूसरे व्हाट्सएप फ्रेंड है उनको भी पता नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन है, क्योंकि आपका जो पुराना लास्ट सीन है वही यहाँ पर दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इस मोबाइल को लिया, आप देख सकते हैं मेरा पुराना ही लास्ट सीन दिखाई दे रहा है, जबकि इसके सारे मैसेज मैं पढ़ रहा हूं और हम दोनों चैट भी कर रहे हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप 24 घंटे ऑनलाइन रहकर सभी लोगों को offline दिखा सकते हैं, किसी की भी साथ चैट कर सकते हैं और सभी लोगों के व्हाट्सएप मैसेज पढ़ सकते हैं बहुत ही आसानी से इस एप्लीकेशन में, और आपका जो लास्ट सीन है वो पुराना ही दिखाई देगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दो, वीडियो को शेयर कर दो व्हाट्सएप फेसबुक पर। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू.